हेलो एवरीवन वेल्कम टू कल्यू पाट शाला जैसा कि आप सभी चानते हैं कि प्रीविएस क्लास में हमने जहांगीर कादीन कला को पढ़ा था तो आज हम सहाजां कादीन कला को पढ़ेंगे इससे पहले अगर आप चैनल पे नए हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब सब्सक्राइब कर दें तो चलिए स्टार्ट करते हैं शाह जाह के बारे में तो अगर बात करी जाए शाह जाह की तो अगर इनके जन्म की बात करी जाह तो इनका जन्म कहां पर हुआ था लाहॉर में हुआ था कहां पर लाहॉर में हुआ था और कब हुआ था फिफ्टीन ना प्रास में बहुत अच्छे से पढ़ाया हुआ है तो आप जाके वीडियो देख सकते हैं तो सहाज जहां के अगर बात करी जाए तो इनका जन्म कहां पर हुआ है इनका जन्म हुआ है लाहुर में और कभ 1592 में इनका जन्म हुआ था ठीक है चलिए नेक्स्ट है इनके पिता त होता है कि जो श्याह कलम होती है यानि श्याह कलम का शुरुवात मानी चाती है यानि श्याह को जो टाइम पीरिड था उस टाइम पर श्याह काम की शुरुवात होती है ठीक है और श्याह कलम का विशेशक्य कौन था तो मुहम्मद कादिर था कौन था मुहम्मद कादिर था यानि जो श्याह कलम जो तकनीक थी उसकी शुरुवात कब होती है सहा जहा के टाइम पर होती है और इसके जो विशेशक्ग थे उस टाइम पर कौन थे मुहम्मद कादिर थे कौन थे मुहम्मद कादिर ठीक है चलिए अब बात करते हैं कि इनके जो चित्र थे उस टाइम के सहा जहां के समय में जो चित्र थे उनमें चौड़े हाशियों का प्रयोग होने लगा था ठीक है और शाह जहां के समय विदेशी या यवन इस्तियों के चित्र शरवादिक बनाए गए थे तो आपने देखा इस से पहले जो थे वहां पर क्या होता था इस्तियों के चित्र नहीं बनाए गए हैं मगर जहांगीर के समय में थोड़े बनने लगे थे ठीक है मगर सहा जहां के समय क्या होता है विदेशी या यवन इस्तियों के चित्र सरवादिक बनाए गए थे ठीक है तो यहां पर विदेशी और यवन इस्तियों के जो चित्र हैं सबसे ज़्यादा किस के समय में बनाए गए हैं तो सहा जहां के समय में बनाए गए हैं और अगर शिरवात पूछी जाए तो किस की कहां से होती है तो जहांगीर के समय से इस्तियों के चित्र भी बनाए जाने लगे थे ठीक है चलिए नेक्स्ट देखेंगे सहाजां के शाशनकाल में दर्वारी शान शौकत का चित्रकला में अधिक प्रभाव पढ़ा था यानि सहाजां का जो शाशनकाल था उस समय की जो दर्वारी शान सौकत थी उसका चित्रकला पर बहुत अधिक प्रभाव पढ़ा हुआ था ठीक है मुगल काली इन चित्रों में अब मुगल काली जो चित्र हैं उन में किस से घरेडु जीवन से संबने चित्रों का अभाव था यानि मुगल काल में जो चित्र थे घरेडु जीवन से संबने नहीं बनाए गए थे और यह जो चित्र थे, वह क्या थे, सरवादिक दरवारी चित्र बनाए गए थे, कैसे दरवारी चित्र बनाए गए थे, तो यह most important point हो जाता है, आप से पूछा जाता है कि मुगल काल में किसका चित्र किया गया है, तो सरवादिक दरवारी चित्र बनाए गया है उस दाए पर ठीक है चलिए नेक्स देखेंगे अब देखेंगे शाह जहां कालीन जो चित्रकार थे उनके बारे में तो कुछ चित्रकार हैं जैसे हो गया फकीर उल्ला, मीर हासिम, होनहार, मुहम्मद, बिचित्र, अनूप चित्र, मुराद, हुनर ये कुछ चित्रकार हो गए और गोबर् ठीक है चलिए अब देख लेंगे इनके समय में किसका सबसे ज्यादा चित्र बनाए गए है ठीक है तो रंग महल और काम कृड़ा या रती संबंदि द्रिश्यों पर आधारे चित्र सहाचाह के समय बनाए गए ठीक है तो आपने देखा कि दरवाडी चित्र सरवादिक अगर बात करी चाह, तो रंग महल के मैख जट्र बनाए गए है किसके मैं कांक कृड़ा के या फिर रती संबने जो द्रिश्यों होते हैं उन पर आधारे जो चित्र सहाचाह के समय बना advocating कि तो इनकी किसमेए थी तो इनको विशेष रूफ से इस्थापत कला में रूची थी तो इनके time के जो भी इस्थापत कलाओं की वह हम आगे पढ़ेंगे ठीक है तो साज आँको अगर रूची की बात करी जाए तो सबसे जादा किसमे थी यानि चित्रकला से भी जादा किसमे थी स्थापत कला में थी ठीक है चलिए अब बढ़ते हैं अब इनके time के स्थापत कलाओं को देख लेंगे तो सबसे पहले बात करेंगे ताज महल की और ताज महल के बारे में सब ही जानते हैं ठीक है तो ताज महल इसका निर्माड किसने करवाया था तो इसका निर्माड करवाया था शहा जाने 1630 तक 1 लिकार सो लुवात हुए तो 2013 में इसके कारेत समापत हigorता है यानी ताजमहिल का जो निर्माड है लिए किसे करें ऐसे ते रखने कराया क्षचित सामापा इतेधे क स्टेज मह अगर सोवा चुकितने और कम 372 में तोwrेसकेर में गर शिदी का अनकप हुआ तो किनारे इस्थेते हैं ठीक है आगए यमंधा नदी के किनारे इस्थेतं Etrie ठीक है और ये किस की याद में बनवाया गया था तो जो शाह जाहां थे इन्होंने अपनी बीवी मुम्ताज महल की याद में इसको बन वाया था किसने शाहां जाहने और इस तो उस्ताद एहमद लाहौरी और यहां से ही question बनता है आपसे पूछा जाता है कि ताज महल के वास्तुकार कौन थे तो उस्ताद एहमद लाहौरी थे ठीक है important तो उस्ताद एहमद लाओरी ने किसके वास्तुकार है? तो ताज महल के वास्तुकार है ठीक है तो यहां पर इतने points लियां सारे ही important है तो ताजमहर अगर आपसे पूछ जाएगा की इसकंपि मर्मा में कितने वर्षों में हुआ, तो कुल बाइस वर्षों में इसका निमर्मा में पुदी किनारी पर देश्थित है और ये किस की याद में बनवाय गया है तो सहाज आ ने अपने वीवी मुम्ताज महल की याद में ताज महल का निमार करवाया था इसके वास्तुकार कौन थे तो उस्ताद एहमत लाहौली थे ठीक है चलिए नेक्स पॉइंट देखेंगे नेक्स्ट है मयूर सिंखाशन तो मयूर सिंखाशन जो है इसका निमार भी किस ने करवाया था सहाज आने करवाया था ठीक है चलिए इसे हम मयूर सिंखाशन को हम तक्ते ताउस के नाम से भी जानते हैं तक्ते ताउस के नाम से भी जानते हैं तक्ते ताउस के नाम से भी जान इसका निर्मार किसम ने करवाया था तो इसका निर्मार सहाज्जाह के समय था ठीड किसके 외स्थ का और गाम कौनते इसका बेबादल खाँ उन्हों ने कब से कब तक 1638 से लेकर 1645 तक कुल 7 वर्षों में किया था आपने देखा ताज महल का हुआ था 22 वर्षों में मयूर सिंखाशन का जो निर्मार है वह होता है 7 वर्षों में कब से कब तक तो 1638 से लेकर 1645 तक ठीक है और इसके वास्तुकार कौन थे तो इसके वास्तुकार थे बेवादल खा ठीक है और इसका निर्मार सहा जहां के समय हुआ था तो आपको यह दोनों चीज़े याद रखनी है मयूर सिंखाशन को हम किस और नाम से जानते हैं तो तक्तिताउस के नाम से भी जानते हैं इसका निर्मार सहा जहां के समय में हुआ था इसके वास्तुकार कौन थे तो बेवादल खा थे और इसका निर्मार कुल कितने वर्षों में होता है तो साइट साथ वर्षों में होता है कब से कब तर 1618 से लेकर 1615 तर ठीक है चलिए आगे देखेंगे इसमें क्या जड़ा गया है तो मयूर सिंखाशन में हीरे मोती और बहुमूल वसुएं जड़ी गई है क्या क्या इसमें जो मयूर सिंखाशन बनाये गया उसमें हीरे लगाये गये मोती लगाये और बहुमूल व करवाया है किसने करवाया है सहा जाने करवाया है ठीक है और कहां पर लाल के लेकर निर्मार सहा जाने दिल्ली में करवाया था कहां पर दिल्ली में करवाया था और कव 1639 से लेकर 1648 के मद्द में यानि 1639 में इसकी स्टार्टिंग होती है और 1648 में क्या होता है यह पूरी तरह से बन कर त्यार होग जाता है तो साह जहां ने क्या किया ने का निर्माड कर रवाया है कहां पर दिली में और इसका जो निर्माड का रहिए स्टार्त होता है सक्स्टीन हर्टीन 9-9 नहां क कभ ठाया कृष यह ठीदें तर शक्कंप्तिन होना भर्षपारिए पर रूज Iron Sound का समय लगता है ठीक है चलिए अब बात करते हैं लाल के लाब बना किससे है तो यह बना है लाल पथर से बना हुआ है किससे लाल पथर से बना हुआ है और इसके वास्तुकार कौन है हमीद एहमद है हमीद एहमद आपको वास्तुकार सभी कियात करने है यहां से ही क्वेशन प ताज महर के ये वास्तुकार है जो आपको अच्छे से लोएंट करने हैं ठीक है चलिए तो लाल किला जो है इसके वास्तुकार कौन है हमीद एहमाद है कौन है हमीद एहमाद लाल किले में और क्या-क्या बन भाएगा है तो दीवाने आम जिसे हम मयूर सिंखाषन कहते हैं मोत सजय के स्थी महल दीवान ए खास और हीड अधी इस ही लाल किला के अंदर आपको मिलते हैं चीक है चलिए तो यह हो गया लालकिला इसका निर्मार किसने करायाया था ? सहाजा, इसके वास्तुकार कौन थे ? इसका निर्माड कहां पर कराया गया तो इसका निर्माड करवाया गया है दिली में और कव 1639 में और 1648 में इसका अकारिक हतम होता है ठीक है और कुल 9 वश्चो तक इसका निर्माड हुआ है ठीक यह किस से बना हुआ है तो यह लाल पथर से बना हुआ है इसके अंदर आपको दीवाने आम जिसे हम मयूर शिंगाशन कहते हैं मोती महल दीवाने खास और हीरा महल आधी है ठीक है चलिए आप देखेंगे मुसम्मन बुर्ज चलिए इसको देख लेंगे मुसम्मन बुर्ज यह क्या है एक 6 मंजिला इमारत है कितनी यह 6 मंजिला इमारत है और इसका निर्मार किसे कहां पर हुआ है तो इसका निर्मार आगरा के किले में हुआ है कुछ जो चीजे है जिनका निर्मार आगरा के किले के अंदर हुआ है कुछ का जो निर्मार आगरा के किले के बहर हुआ है ठीन है तो इसका निर्मार कहां पर हुआ है आगरा के इसके अंदर हुआ है जैसे लाल किले के अंदर जो चीज़ inhaled थी मैंने भी आपको बताई तो इसी दरह से जो मुसम्मन इंपर 누가 इन इसा हुआ किभा से इसे मुसम्मन वर्ज से इन तूप है इसका निर्मार काँ हुआ है आगरा के किले में हुआ है इस ने करवाया है सहाजाआ ने करवायाे ठीक है चलिए अब नेक्स पॉइंट देखेंगे तो आपने पढ़ाता पित्रा दिवर्या तकनीक के बारे में ठीक है तो उसी तकनीक का ज़ो चर्मोज कर्षख है किसके समय में हुआ था पित्रा such में हुआ तो अब कि भूग कर्शी सोऽा किस समय हुआ था Wakma सामज यहां के साशने के समय कुंपने चिरे को कि सेड़ा का स्थापतिक कला काई था नोने सबसे जादा किसको नर्मार करें प्रतिख को किस इसी दरह से साज नेक्स्ट है भारत की सबसे बड़ी मज़िद कौन सी है तो भारत की सबसे बड़ी जो मज़िद है वह है जामा मज़िद ठीक है जामा मज़िद पाजशाह नामा की रशना मुहम्मद अमीन काजवीनी ने की थी तो यह पाजशाह नामा्थ की रशना किस ने कर ढूधी थी तो यह हो ग़ए कुछ शहाजहा कारीन इंपोर्टन चीजें थी उसारी मैंने आपको करा दी एक माँ इसको अच्छे से समझ लेंगे चलिए तो भारत के अगर आपसे सबसे बड़ी मस्जिद पूछी जाएगी तो वह कौन सी हो जाएगी जामा मस्जिद हो जाएगी ठीक है पाश्चाह नामा ये इसकी रशना किस ने की थी तो मुहमद अमीन काजवीनी ने की थी ठीक है चलिए नेक्स्ट है मुस्म्मन बुर्ज क्या है एक छै मंजिला इमारत है जिसका निर्मार आगरा के किल्ये के अंदर हुआ और किस ने कराया है और जो पित्रा दिवर्या तकनीक ती जिसके बारे मैंने प्रीवेस आपको पढ़ाय हुआ है। तो पित्रा rek करत है। किससे समय मुल राल को सब्सक्रा को सब्सक्राइब के हियार। साहर जोाक है 225 हुए चस्प्रू का साहर करते कि आपकार करते है। कहां पर दिल्ली में ठीक है और यह किससे बना हुआ है तो यह लाल पथर से बना हुआ है और इसके निर्माद में कुल नौ विशों का समय लगा है यानि 1639 से लेकर 1648 तक इसके वास्तुकार कौन है हमीद एहमद है और लाल के लिए के अंदर आपको क्या क्या चीज़े मिलती है तो सहाजाहन ने करवाया है और इसके वास्तुकार कौन थे बेबादल खां थे और इसके निर्माद में कुल शाद वर्षों का समय लगा है 1638 से लेकर 1645 था इसमें हीरे मोतीवा वहमूल बस्तों भी जड़ी गई है मयूर सिंखाशन में ठीक है चलिए नेक्स है ताज मह यह नमार किस ने कर यहीं तो इसका नमाज सहाहन करवाया और कितने वर्षों में तो 22 वर्षों में कब से वो है तो कि 1631 से लेकर 1653 के बीच में ठीक है यह कहां कृटने तो आग्रा में यमना नधी के किनाड़े जते थे ए इसे बीभी् न हमताज महल की यान तो रंग महल और काम कीड़ा रती संबंदे दर्शों पर आधारे चित्र किसने बनाए है सहाजा के समय बनवाए गया है तो यह हो गए आपके सहाजा कालीन कला आई होप आपको अच्छे से समय जा गई होगी और यह कि क्लियर हो गया होगा अगर आपको वीडियो अच्छी ल